वेस्ट डिस्ट्रिक्ट के एएटीएस की पुलिस टीम ने हथियारों की नोक पर भरी शाम हवा में फायरिंग करके लूट की सनसनीखेज वारदात को अंजाम देने वाले एक मामले का पर्दाफाश किया है और इस मामले में पुलिस टीम ने आधा दर्जन बदमाशों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए बदमाशों के पास से पुलिस टीम ने चार फायर आर्म्स बरामद किए हैं, जिसमें 9 एमएम और 7.65 एमएम के पिस्टल भी शामिल हैं। इसके अलावा पुलिस टीम ने आठ जिंदा कारतूस, लूटा गया लैपटॉप, पेन ड्राइव और चोरी की मोटरसाइकिल भी बरामद की है। डीसीपी ने बताया कि एसीपी ऑपरेशन कुमार अभिषेक की देखरेख में इंस्पेक्टर एएटीएस मनोज कुमार यादव की टीम को इन बदमाशों के बारे में जानकारी इकट्ठा करने को कहा गया था। 6 जनवरी को चार बदमाशों ने तिलक नगर इलाके में सरेआम गोली चलाकर तिलक नगर मार्केट में लूट की वारदात को अंजाम दिया था, जब बदमाश बैग लूटकर फरार हो गए थे और उसी मामले को सॉल्व करने के लिए एटीएस की पुलिस टीम को लगाया गया था।
छः जनवरी की शाम का इंसिडेंट है, आ, ये करीब आठ चालीस साढ़े आठ का। उसमें ये हुआ कि एक फॉरेक्स डीलर है, उसके अकाउंटेंट मेहंदी रत्ता जब अपनी कार में एस एक्स फोर में जाके बैठ रहा था तो दो जने आए पहले और दो जने मतलब कवर दे रहे थे। उन्होंने उसको नॉक किया, उसकी चाबी ले ली और डिक्की खोल के उसका बैग ले लिया। उस बैग में एक लैपटॉप, कुछ डॉक्यूमेंट्स और कुछ पेन ड्राइव थे।
पुलिस टीम ने क्राइम सीन का विजिट किया और वहां से लेकर पश्चिम विहार तक लगभग पाँच किलोमीटर तक में सौ से ज़्यादा सीसीटीवी फुटेज चेक किए और फिर इन बदमाशों के बारे में जानकारी इकट्ठा की गई। फिर ट्रैप लगाकर इन छह बदमाशों को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार बदमाशों से पूछताछ में पता चला कि ये सभी कुख्यात गैंगस्टर Neeraj Bawana गैंग के संपर्क में हैं और उनके लिए भी काम करते हैं।
सीसीटीवी फुटेज से करीबन 100 सीसीटीवी फुटेजेस चेक करते करते हमें पता लगा कि एसलेंट्स वहाँ से पैदल गए हैं। उस रूट को हमने चेक किया और तमाम जगह सीसीटीवी फुटेज कलेक्ट किया। इनिशियली ये बिल्कुल ब्लाइंड केस था because लड़के कहीं भी किसी पहचान में नहीं आ रहे थे। ये दिख रहा था कि यहाँ लड़के हट्टे कट्टे हैं, स्टाउट बिल्ट हैं। उस पॉइंट ऑफ व्यू पे फिर हमने अपने सोर्सेज को डिप्लॉय किया और वो फुटेजेस हमने सब जगह शेयर की अपने सोर्सेज से, और फाइनली दो दिन बाद हमें कुछ इनपुट मिलने शुरू हो गए।
ये लोग बाहरी Delhi के इलाके में एक्सटॉर्शन करते हैं। गिरफ्तार किए गए बदमाश नरेला, दरियापुर कला, फिरनी रोड और नोएडा के रहने वाले हैं। Universal News के लिए Delhi से अपने सहयोगी फिरोज हसन के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट।